नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज के इस ब्लॉग में आपको मैं स्ट्रीट फ़ूड के बारे में बताऊँगी। तो चलिए ले चलते हैं दिल्ली के स्ट्रीट फ़ूड की तरफ़। अगर आप खाने के शौकीन हैं तो एक बार दिल्ली ज़रूर होकर आइए। यहाँ हर जगह सड़क के किनारे, छोटी बड़ी हर गली में आपको टेस्टी स्ट्रीट फ़ूड मिलेगा। आलू के समोसे तो हर किसी ने खाए होंगे। क्या आपने छोले के समोसे खाए हैं? और अगर नहीं खाए हैं तो जल्दी से दिल्ली जाइए और वहाँ पर छोले वाले समोसे खाइए, जो आपको मीठी चटनी, तीखी चटनी के साथ दिए जाएँगे। इसके अलावा यहाँ आप छोले भटूरे, छोले कुलचे, आलू चाट, दही भल्ले और फलों का चाट भी खा सकते हैं। फलों का चाट तो हर सरकारी ऑफ़िस के बाहर आपको मिलेगा ही, क्योंकि लंच समय में लोग फलों का चाट वहाँ बहुत खाते हैं। गोलगप्पे बहुत मिलेंगे, कचौरी भी। तो दोस्तों, ये सब चीज़ें आपको घर बैठे नहीं मिलेंगी। इसके लिए आपको दिल्ली के लाजपत नगर, सरोजनी नगर, चांदनी चौक, लक्ष्मी नगर जैसी जगहों पर जाना पड़ेगा और वहाँ के स्ट्रीट फ़ूड का आनंद लीजिए। अच्छा, यहाँ एक बात मैं आपको और बता दूँ कि जब आप इतना सब तीखा खा रहे होंगे तो वहाँ की लस्सी ज़रूर पीजिएगा, क्योंकि ठंडा शरबत ज़रूर पीना चाहिए। लस्सी पीजिए, नींबू पानी ज़रूर पीजिए, पर पानी बहुत पीजिए अगर आप गर्मी में दिल्ली जा रहे हैं। अच्छा दोस्तों, एक बात और, चाहे आप आलू चाट खाइए, कचौरी खाइए, दही भल्ले खाइए, दही वाले गोलगप्पे खाइए, कुछ भी खाइए, लेकिन इतना सब खाने के बाद आप फ्रूट खाना मत छोड़ना। कोई भी फ्रूट हो, कैसे भी फ्रूट हो, उनको ज़रूर दिन में एक बार खाइए, क्योंकि फाइबर खाना बहुत ज़रूरी होता है। और ये जितना कुछ आप तीखा खाएँगे, ज़ाहिर सी बात है फ्रूट खा के ये आपके पेट को आराम देगा। अब जब आपने इतना सब कुछ खा ही लिया है, इतना सब कुछ जान ही लिया है, तो दिल्ली की मिठाई भी मत छोड़ना। यहाँ की बंगाली मिठाई का तो क्या कहना, यहाँ के गुलाब जामुन तो सबसे ज़्यादा ही फेमस है, यहाँ की चमचम बहुत ज़्यादा फेमस है, इसलिए वहाँ जाइए और बंगाली स्वीट्स का भी आनंद लीजिए, रसमलाई ज़रूर खाइएगा। आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। Happy journey.